जी हाँ नमस्कार, मैं हूँ दीनानाथ, आप देख रहे हैं जनसंसद न्यूज़। जैसा कि दिल्ली सरकार द्वारा राशन वितरण प्रणाली को लेकर के और भोजन की व्यवस्था को लेकर के जिस तरह से मुस्तैदी दिखा रही है, वहीं पे कहीं ना कहीं उसके ऊपर कुछ सवालिया निशान भी लगे आ रहे हैं कि जहाँ राशन वितरण की बात है, केवल राशन कार्ड धारकों को ही राशन मिल पाया है। वहीं कुछ गरीब तबके के लोग हैं जो ई कूपन का सहारा लेने की बात किया था, किया गया था सरकार द्वारा, लेकिन कुछ गरीब तबके के लोग थे जो ई कूपन नहीं ले पाए हैं। इस वजह को देखते हुए हम आए हैं पुश्तैनी अंग्रेजों के ज़माने से चली आ रही समाज सेवा, जिस घर में जिस के पास वो विरासत पड़ी है, उनका नाम है हरपाल सिंह राणा जी। तो मैं अभी कादीपुर में आया हूँ, मैं जानना चाहूँगा कि राशन वितरण प्रणाली को लेकर के जहाँ लगभग 11 लाख राशन कार्ड आज भी पेंडिंग हैं, तो हम जानना चाहेंगे कि हरपाल सिंह राणा जी से कि वो क्या कुछ कहते हैं दिल्ली सरकार की ये ई कूपन की व्यवस्था पर।
तैयार है राणा जी?
देखिए, राशन की दिक्कतें दिल्ली में उन लोगों की आ रही हैं जिनके पास आधार कार्ड, जिनके पास राशन कार्ड नहीं है। लेकिन दिल्ली में 11 लाख से अधिक ऐसे राशन कार्ड पेंडिंग हैं 2015 से। ये हमारे पास विधानसभा अनुसार सूची है। इस विधानसभा में हमारे पास अगर हम नरेला विधानसभा नंबर एक लगती है, उसकी पेंडिंग राशन कार्डों की बात करें तो उसमें बत्तीस हज़ार तेईस राशन कार्ड पेंडिंग है, जो कि हम नरेला की बात कर रहे हैं। अगर हम बुराड़ी की बात करें तो बीस हज़ार राशन कार्ड, बीस हज़ार छः सौ तैंतालीस राशन कार्ड बुराड़ी विधानसभा में पेंडिंग है। अगर ये पूरी विधानसभा अनुसार सूची है, सत्तर विधानसभा की बात करें तो सत्तर विधानसभा में ग्यारह लाख तैंतालीस हज़ार आठ सौ तेईस राशन कार्ड 2015 से लेकर 2020 तक पेंडिंग हैं, जिन्होंने अपने सारे कागजात जमा किए हुए हैं। ये राशन कार्ड नहीं बन रहे हैं, ये सबसे बड़ी समस्या है। अगर 11 लाख राशन कार्ड लोगों को मिल जाएं तो उनको उनको 11 लाख लोगों को राशन मिल सकता है। आज बात सरकार कर रही है कि हम आधार कार्ड के आधार पर राशन दे रहे हैं, ये सत्य नहीं है। किसी व्यक्ति को भी मेरी जानकारी के अनुसार आसपास के एरियो में आधार कार्ड के आधार पर राशन नहीं दिया गया है। अगर सरकार ने एक पर एक लिंक जारी किया, पहले ई पास के नाम से उसमें कहा कि आप इस पे अपना नाम, पता और फ़ोन नंबर दीजिए, हम राशन देंगे। ढाई सौ लोगों के यहाँ से हमने चार दिन में फार्म भरे, एक को भी राशन नहीं मिला। उसके बाद कहा गया कि आप दूसरा लिंक जारी कर दिया कि इस पे आप दीजिए, इस पे आपको राशन मिलेगा। वो लिंक जो चला, वो लिंक शायद दो या तीन दिन चला और वो भी दिन दिन में चलता था, रात को नहीं, रात रात को चलता, दिन में वो चलता नहीं था, जिस कारण से उसके फार्म भी कुछ लोगों के भरे गए और उनका कहते हैं कि पहले वो निकालो, उसका आपके पास मैसेज आएगा, फिर वो मैसेज निकालना पड़ेगा। तो आज लॉकडाउन के दौरान किस व्यक्ति के पास ऐसी व्यवस्था है कि वो ये सारे कागजी कार्रवाई कर सके? किस गरीब के पास, जिसके पास एंड्रॉयड फ़ोन है उसको तो राशन की आवश्यकता नहीं है, और जिसको राशन की आवश्यकता है उसके पास एंड्रॉयड फ़ोन नहीं है। तो ये जो सरकार बार बार लिंक दे रही है, ये लिंक, इन लिंकों का फ़ायदा क्या है? इन लिंकों को इन, कैसे इनको वो किया जाए? तो मेरा ये कहना है कि सरकार 11 लाख जो राशन कार्ड पेंडिंग है उनके राशन कार्ड अस्थायी तौर पर ही सही जल्द से जल्द आरंभ करे, उनके राशन कार्ड बनाए और वो उन सबको राशन देना आरंभ करे, और फिर बाद में उसकी, उसको आगे स्थायी तौर पे करना हो तो स्थायी तौर पे किया जाए, अस्थायी तौर पे करना हो तो अस्थायी किया जाए। लेकिन फ़िलहाल सरकार को ये सभी पेंडिंग राशन कार्ड, जो विचाराधीन राशन कार्ड हैं, उनको जारी जल्द से जल्द करना चाहिए गरीब आदमियों को, जिससे 11 लाख व्यक्ति की संख्या बहुत होती है।
राशन कार्ड का जो है ये इसकी क्या अवधि है? कितने टाइम पीरियड के अंदर उनको अपना डिसीजन लेना चाहिए था?
देखिए, ये ये उपभोक्ता में बहुत विषय मैं पहले जवाब दे दूँ कि उपभोक्ता के तहत इसमें एक नियम होता है जिसमें आप पैसे जमा कराकर कोई भी काम करते हो तो समय लिमिट होती है उसकी,
और सर दिक्कतें कहाँ आ रही है दिल्ली सरकार को आपको?
जी।
समय पाबंदी। जैसे कोई भी आपने सामान खरीदा, कोई भी फीस दे के आपने काम किया, लेकिन जहाँ बात आती है बिगर पैसे के, राशन कार्ड का जो आवेदन भरा जा रहा है वो फ्री में भरा जा रहा है। नियम के अनुसार 45 दिन होना चाहिए, लेकिन ये नहीं मानते हैं उस बात को। ये कहते हैं कि 45 दिन के अंदर हम इसकी जांच नहीं कर सकते। मेरे पास बहुत पहले का एक आदेश है जिसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि 45 दिन में राशन कार्ड बनना चाहिए।
सर आप पैंतालीस दिन कह रहे हैं लेकिन यहाँ तो पाँच साल हो गए हैं।
हाँ, यही तो समस्या है कि उन पाँच सालों में 11 लाख, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये भारत दिल्ली सरकार की खाद्य आपूर्ति विभाग की वेबसाइट पर मौजूद है। अभी आपको मैं दिखा दूंगा, ये उसी से निकाली गई है सूची। ये 70 विधानसभाओं की सूची पूरा दिन लगाकर ये इस हिसाब से दी गई है कि आसान नहीं था निकालना।
जी।
नेट के ऊपर जो सूचना अधिकार अधिनियम है उसकी एक धारा है, उसके तहत सभी कागजी कार्रवाई नेट के ऊपर उपलब्ध होनी चाहिए, जिससे आदमी आरटीआई ना लगाए और नेट पे देख सके। लेकिन ये इस हिसाब से नेट के ऊपर डालते हैं कि आसानी से कोई आदमी देख ही नहीं सकता। हमने शायद दो दिन लगा के ये लिस्ट निकाल ली है, जिसमें ये लिस्ट कि कितने राशन कार्ड अभी पेंडिंग है। तो मैं नहीं कह रहा हूँ ये पेंडिंग हैं दो हज़ार पाँच पंद्रह से। तो इसमें हमने इस बारे में मुख्यमंत्री को भी पत्र लिखे हैं और मुख्यमंत्री ने वो मेल जो है वो हरीश नहीं, ये जो है उप मुख्यमंत्री अपना जो है ये मनीष सिसोदिया, ये वो मेल है।
मनीष सिसोदिया
हमने मुख्यमंत्री को लिखा और मुख्यमंत्री ने उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को भेजा, मनीष सिसोदिया ने उसको आगे भेजा। हमने इसी प्रकार से प्रधानमंत्री को लिखा, प्रधानमंत्री का जवाब भी आया है, प्रधानमंत्री कार्यालय में भी ये शिकायत गई है। यही है प्रधानमंत्री कार्यालय की।
तो क्या जवाब आया सर कि पाँच साल से क्यों पेंडिंग है? जो आपने पैंतालीस दिन की जो अवधि है, ऐसा क्या दिक्कतें आ रही हैं जो पाँच साल लग गए और ग्यारह लोग, ग्यारह लाख लोग इससे सफ़र हो रहे हैं?
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि विचाराधीन विषय है। उन्होंने हाँ देखिए, इसमें क्यों हो रहा है ये तो मैं नहीं बता सकता, इसका कारण तो सरकार से पूछा जाए।
नहीं, सरकार ने आपको कोई जवाब दिया हो जैसा कि आपने बोला?
हाँ नहीं, सरकार अब इसमें कह रही है कि इन्होंने मनीष सिसोदिया को भेज दिया, मनीष सिसोदिया ने ये कमिश्नर को भेज दिया। इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, ये राजीव गुप्ता हैं जो मुख्यमंत्री के जो सेक्रेटरी हैं, ये राजीव गुप्ता हैं। दिल्ली में इन्होंने जवाब दिया है, ग्यारह लाख इतने हज़ार विचाराधीन आवेदनों पर दिया गया राशन विधानसभा अनुसार सूची संलग्न है, इस पर कार्रवाई की जाए। अब ये मुख्यमंत्री ने भेज दिया, उप मुख्यमंत्री को, वहाँ से कमिश्नर को चला गया और कुछ भी नहीं है।
नहीं, जवाब क्या आता है सर आपको? क्या आपने कभी जवाब मांगने की कोशिश करी हो वहाँ से?
ये जवाब मैं बताता हूँ। हाँ ये हाँ मैं बता रहा हूँ, दिल्ली में वो बार बार ये कह रहे हैं कि दिल्ली में बहत्तर लाख राशन कार्ड बन सकते हैं। दिल्ली की जो लिमिट है वो बहत्तर लाख अस्सी हज़ार सात सौ लिमिट बताई जा रही है। ये इमरान हुसैन का लेटर है 2015 का। उन्होंने कहा कि दिल्ली में बहत्तर लाख अस्सी हज़ार सात सौ राशन कार्ड बन बन सकते हैं, इसमें से अधिकतर राशन कार्ड बने हुए हैं और इसमें आज भी इकहत्तर लाख से ऊपर बने हुए हैं।
ये अवधि किसने तय करी सर? बहत्तर लाख की दिल्ली में बहत्तर।
ये भारत सरकार ने, भारत सरकार ने करी है। ये रामविलास पासवान का भी लेटर है मेरे पास, ये 2016 का है, 15 जनवरी 2016 का। इसमें जो है ये इन्होंने 2011 में तय किया है कि बहत्तर लाख वो करेंगे और बहत्तर लाख में से बहत्तर लाख है। और इन्होंने ये जो मंत्री हैं अपनी दिल्ली सरकार के इमरान हुसैन, इन्होंने रामविलास को लिखा है, रामविलास ने फिर जवाब दिया है।
लेकिन सर अभी दिल्ली की अगर हम जनसंख्या की बात करें तो लगभग दो से ढाई करोड़ के आसपास है।
हाँ, ये महत्वपूर्ण बात है। ये 2011 में जो तय किया गया है, 11 से 20 आते आते डबल हो गई है लगभग।
जी। जी।
तो ये बहत्तर से तो बहत्तर लाख से तो एक लाख चालीस हज़ार तो वैसे एक लाख चालीस हज़ार वैसे हो जानी चाहिए थी। ये रामविलास पासवान का लेटर है और ये पूरी डिटेल दी गई है कि उसमें कब कब बढ़ाया गया, ये 2000 में भी कुछ बढ़ाए गए थे। तो ये सब हमें देखिए, एक सामान्य व्यक्ति, ये पूरे राज्यों की सूची है कि किस किस राज्य में कितने कितने बन सकते हैं, आंध्र प्रदेश में कितने बन सकते हैं, बिहार में कितने, आसाम में कितने, दिल्ली में कितने, गोवा में कितने, ये पूरी उनकी सूची मांगी हुई है। इस पर मैं राशन कार्ड पे वर्ष शायद तीस वर्षों से काम कर रहा हूँ। 2000 में तो मैंने एक दिल्ली उच्च न्यायालय में याचिका लगाई थी जिसमें पूरे देश के शायद कई लाख, बारह पंद्रह लाख राशन कार्ड फर्जी पाए गए थे, कटवाए गए थे, आदेश दिए थे और पूरी दिल्ली में उसके राशन कार्ड ग्यारह बारह लाख कटे थे। हमारे गाँव में दो ओरिजिनल बीपीएल कार्ड धारक हैं, जबकि 200 फर्जी कार्ड बने हुए थे।
यहाँ पे हमारा कोई घर ऐसा गाँव में नहीं था जिनका फर्जी राशन कार्ड ना बना हुआ हो। हमें मालूम ही नहीं था। फर्जी राशन कार्ड हमारे परिवारों को और जो गाँव के परिवार हैं उनको, और 200 बने हुए थे, उसके ऊपर मेरे ऊपर जानलेवा हमला तक हुआ। मतलब काफ़ी लंबी कहानी है, लेकिन हाई कोर्ट ने आदेश किया था और फिर उसके बाद आगे कार्रवाई बहुत से नाम उसमें कटे गए थे।
तो यानी जो बहत्तर लाख है उसमें कहीं ना कहीं फर्जी भी जोड़े हुए हैं, जिनको जरूरत नहीं है राशन की उनके नाम भी जोड़े हुए हैं।
हमारे यहाँ से वो जो 200 फर्जी थे वो कट चुके हैं, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हुई, उनके खिलाफ कोटे वाले या कोटा कैंसिल हुआ और वो सारी कार्रवाई हमारे यहाँ तो हो गई, लेकिन हाँ बहुत ज़्यादा दिल्ली में देखिए आज ऐसे भी व्यवस्था बनी हुई है कि जिसके नाम से बीपीएल कार्ड है उसको कोटे वाला साल में एक फिक्स राशि घर पे जाके दे के आता है।
जी। तो ये तो सिर्फ आप पे क्या हुई है, अगर आप बात करें पूरी दिल्ली की,
अब ये कोई तथ्य नहीं है, ऐसा कोई आरटीआई में जवाब नहीं आया।
राशन कार्ड डीलर कह रहे हो आप जो राशन देते हैं,
जो राशन फर्जी राशन कार्ड बने हुए हैं जिसके नाम से अब
उनके घर पे जाके जो राशन डीलर है वो पैसे दे के आते हैं।
दे के आता है। अगर उसमें एक महीने में दो रुपये किलो के हिसाब से गेहूँ मिलते हैं पाँच किलो, तो एक साल में कितना मिला, तो वो पूरे एक साल में उसको कितने रुपए का फायदा हुआ कोटे वाले को।
तो यानी आपका कहने का मतलब है कि राशन डीलर जो है वो काला बाजारी कर रहे हैं।
बिल्कुल उन व्यक्तियों से मिलके जो इसके बीपीएल के हकदार नहीं हैं व्यक्ति, उनके नाम से जो बीपीएल कार्ड बने हैं वो कोटे में राशन लेने नहीं जाते हैं, क्योंकि लोगों को पता लग जाएगा। मैंने आपको दिखाया
तो इसकी सूचना आपने कभी दिल्ली सरकार को या भारत सरकार को कभी दी आपने?
पचास बार के फर्जी राशन कार्ड काटे जाएँ, और मैंने ये भी इस पे लिखा है कि जो राशन सार्वजनिक किया जाए, ये 2019 की एक सूची है बीपीएल कार्ड धारकों की सूची सार्वजनिक करने के संबंध में। मैंने इसमें कहा है कि सार्वजनिक सूची सार्वजनिक करो और गेट के ऊपर लगाओ। अब नेट के ऊपर तो उन्होंने लगाई हुई है, लेकिन वो इतनी पूरी दिल्ली की एक साथ लगी हुई है, छट नहीं पाता है, देख नहीं पाता। अब आप गेट के ऊपर एक वो लगा दीजिए कि आप बीपीएल कार्ड बना हुआ है, तो पता लगेगा ना कि भाई कौन बीपीएल धारी है कौन नहीं है, कि कौन हकदार है।
अच्छा अच्छा।
विरोध जब भी तो होगा उसका, लोग विरोध जब भी तो करेंगे जब पता लगेगा कि बीपीएल धारी हूँ। अब मैं बीपीएल कार्ड का राशन कार्ड बना हुआ है, मैं राशन लेने तो जाता नहीं हूँ, लेकिन कोटे वाला मुझे पैसे दे के जाता है हर महीने। ऐसा पूरी दिल्ली में हो रहा है।
जो दिल्ली सरकार कह रही है कि हम तो हर किसी को राशन दे रहे हैं, इस वक्त जो माहौल चल रहा है कोविड नाइन्टीन का, उस पर क्या कहना है आपका?
ये ये गलत है। दिल्ली सरकार सिर्फ उन्हीं व्यक्तियों को राशन दे रही है जिनका राशन कार्ड बना हुआ है। कुछ ऐसे मैं मानता हूँ दस बीस हज़ार व्यक्ति भी नहीं होंगे जिनको जो दोबारा वो उन्होंने जारी किया था, वो दूसरी आईडी क्या थी वो दूसरी दो उन्होंने जारी की थी ना राशन कार्ड की, दोनों हैं तो दिखाना जरा।
हम्म, जनता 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 संवाद थी।
हाँ, एक तो वो ई राश ई पास के नाम से थी और
हाँ।
जी ये ई कूपन दे रहे हैं, उनका यही कहना है जिनके पास राशन कार्ड नहीं हम उनको भी दे रहे हैं।
एक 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 जनता राशन संवाद थी दो थी।
नहीं दे रहे हैं। ये दो दो आईडी जारी की हैं, एक जिन पे जारी हुई थी उन्होंने कहा कि इसके ऊपर देंगे हम, फिर वो नहीं दिया गया।
राशन जनता संवाद।
है, एक ई पास का था और एक
राशन जनता संवाद राशन कार्ड।
हाँ एक जनता संवाद का था।
राशन।
जनता संवाद के ऊपर दस बीस हज़ार से ज़्यादा को डाउन नहीं फार्म भरा गया क्योंकि वो रात रात को चलती थी और हमारे यहाँ से शायद पचास साठ व्यक्तियों को भी राशन नहीं मिला है उन व्यक्तियों से।
अभी भी लेकिन सरकार कह रही है रोज वो रोज जितने भी दिहाड़ी मजदूर जो फंसे हुए भी हैं उनको भी राशन पहुंचाया जा रहा है।
नहीं, ये गलत है। हाँ, दिल्ली सरकार खाने की बहुत अच्छी व्यवस्था कर रही है। हर स्कूल में, अधिकतर स्कूलों में खाने की व्यवस्था है और खाने की व्यवस्था में खाने की व्यवस्था में दिल्ली सरकार जो सराहनीय कार्य कर रही है वो बहुत बड़ी बात है।
तो सर अब ये जिस तरह का आपने आज जो हम कह सकते हैं काला बाजारी का एक तरह से आपने भांडा फोड़ कराया, एक आपने मीडिया ये प्रेस वार्ता बुलाई है, तो अगला कदम क्या रहेगा आपका?
देखिए, मैं इसमें जो 11 लाख राशन कार्डों की बात है, इसके ऊपर दिल्ली उच्च न्यायालय में जाने का प्रयास करूँगा। ये मैंने सभी तथ्य काफ़ी दिन लगा के जुटा लिए हैं, इसके लिए मैंने काफ़ी पत्राचार किया है। भारत सरकार को भी यहाँ से पत्राचार हुआ है, मेल हुई है, प्रधानमंत्री कार्यालय ने भी जवाब दिया है उसका कि ये आपका एक विषय हम राज्य सरकार को भेज रहे हैं और मुख्यमंत्री कार्यालय ने भी किया है। अगर ये कुछ जल्दी नहीं हुआ तो मैं इसके लिए दिल्ली उच्च न्यायालय में जाऊँगा।
सर लास्ट सवाल, जैसे दिल्ली सरकार से आप क्या कहना चाहेंगे कि गरीबों को राशन वितरण प्रणाली कैसी करें जो ठीक हो सके?
देखिए, मैं तो ये कहूँगा कि जो खाने की व्यवस्था चल रही है वो बहुत अच्छी है, उसी को और आगे अच्छी तरीके से बढ़ाया जाए और जो भी विद्यालयों में खाना खाना जाते हैं व्यक्ति, उनको खाना अच्छी तरह से और अच्छी तरीके से दिया जाए। और जो 11 लाख लोग जिनके राशन कार्ड विचाराधीन है पिछले पाँच साल से, उन सबका कम से कम कोरोना के दौरान तुरंत बनाया जाए और उसके बाद इसको स्थायी किया जाए। और भारत सरकार के को भी जो बहत्तर लाख की जो एक लिमिट है दिल्ली की, उसको बढ़ाकर कम से कम आज डेढ़ लाख करने की आवश्यकता है।
और काला बाजारी रोकने के लिए क्या बोलेंगे आप, जो अभी भी चल रही है, हम देख सकते हैं जो इस तरह का माहौल है।
मैं देखिए, हाँ बिल्कुल, जो बीपीएल कार्ड धारकों की कालाबाजारी है उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि कम से कम सरकार को बीपीएल जो कार्डधारी हैं उनके घर के आगे एक प्लेट लगा देनी चाहिए, लिख देना चाहिए कि ये बीपीएल कार्डधारी है, जिससे पता लगे कितने असली बीपीएल कार्डधारी हैं और जिन कितने नकली जो जिनको नहीं चाहिए और वो भी बनवा रखा है वो भी अलग-अलग हो जाए और ये बात स्पष्ट हो जाए। और इससे जो जिनकी आवश्यकता नहीं है, जो अमीर आदमी है उनका कटेगा तो जो हकदार है उनका मिलेगा। तो ये एक बहुत अच्छी पहल होगी अगर ये सभी कार्डों को सार्वजनिक कर दिया जाए।
जी।
सर आप एक समाज सेवी भी हैं और काफी टाइम से आप, जैसा कि आपने बताया, राशन के लिए आप काम कर रहे हैं और भी अन्य सा, आपके बहुत सारे काम है जो आप काम कर रहे हो। जो मोस्टली लोग आपके पास आते हैं वो क्या समस्या लेके आते हैं राशन को लेके अपनी राशन कार्ड के लिए?
राशन कार्ड की दो समस्या होती हैं कि एक तो जिनका राशन कार्ड पंद्रह से विचार अधीन है और नहीं बना है, ऐसे यहाँ पे हज़ार पंद्रह सौ शिकायतें हमारे पास पिछले पाँच चार साल में आई होंगी, इससे भी ज़्यादा आई होंगी। हम उनकी यहाँ से शिकायत भेजते हैं, लेकिन उनका ये कहा जाता है कि आप, आपका विचार अधीन है, अभी जब बनना शुरू होगा जब बनेगा। और अब तो एक और नई व्यवस्था, अच्छी व्यवस्था शुरू की है, लेकिन वो कारगर पूरी तरीके से नहीं हो रही है। जितने विचार अधीन कार्ड हैं उनको फीओ नंबर दे दिया गया है, F I F O number. हमारे यहाँ पे सात हज़ार फीओ नंबर दिए गए हैं, इसका मतलब सात हज़ार राशन कार्डों की जांच हो चुकी है, आपके कागज़ पूरे हैं, लेकिन वो बनाई नहीं जा रहे हैं। फीओ नंबर भी दिया जाना आरंभ किया गया है। मेरा ये बहुतों की ऐसी आती है कि जो राशन कार्ड के लिए फार्म भरते हैं तो पाँच आदमियों का फार्म भरने पे भी सरकार उनको एक फिक्स राशि देती है। तो वो क्या करते हैं, जो भरने वाले प्राइवेट व्यक्ति होते हैं वो एक आदमी का ही नाम लिख के उसको पूरा कर देते हैं। उसको एक आदमी का फार्म आधार कार्ड नंबर भरना पड़े या पाँच की डिटेल भरनी पड़े तो पाँच गुना समय लगेगा। तो वो क्या करता है, एक का ही भर देता है, तो उसका एक आदमी का राशन कार्ड आ जाता है। अस्सी परसेंट व्यक्तियों के दिल्ली में जो कार्ड बने हुए हैं वो ऐसे हैं कि उनके पूरे परिवार का नाम नहीं चढ़ाया गया है।
नहीं चढ़ा।
ये बहुत बड़ी बात है कि एक का बन गया और किसी का नहीं बना है, अब उनका नाम चढ़ नहीं रहा है, दूसरा बन नहीं सकता क्योंकि पहले बन चुका है, तो लिमिट भी है।
बहत्तर लाख की लिमिट भी है और
तो मेरा ये कहना है कि ये भी तय होना चाहिए कि जो पैसे दिए जाते हैं, आजकल सभी काम सरकार ने टेंडर मतलब प्राइवेट लोगों को दे दिया है। अब प्राइवेट व्यक्ति ये देखते हैं कि मुझे तो फिक्स इतने पैसे मिलेंगे एक राशन कार्ड का, चाहे मैं एक आधार कार्ड भरूं चाहे मैं उसमें पांच आधार कार्ड, अब पांच भरने में, पांच की डिटेल भरने में नाम भरेगा, पता भरेगा, उम्र भरेगा, तो उसमें पाँच मिनट लगेंगी, एक में एक मिनट लगेगी, तो वो एक ही करके उसको ख़त्म कर देता है।
पाँच
ये बहुत बड़ी समस्या है। नाम, दूसरी समस्या राशन कार्ड की ये आती है कि अगर कोई कहीं से पहले दिल्ली में किसी दूसरी जगह रह रहा हो और वो व्यक्ति यहाँ आ जाए तो उसका आधार, अब यही तो एक सिस्टम होना चाहिए कि वो यहीं पे जाए कि जी मेरा पता अब ये कर दिया जाए, वो नहीं किया जाता। इसके बारे में पचास से अधिक व्यक्ति मेरे पास ऐसे आए हैं। दूसरी कहते हैं कि वहाँ से कटवा के लाओ। पहले उनको क्या कहते हैं कि पहले वो कहते हैं कि वहाँ से जहाँ पहले राशन कार्ड था वहाँ से कटवा के लाओ।
वहाँ से नाम
अब वो वहाँ जाता है, लाइन में लगता है, फिर वो कटवाता है। तो ये आधुनिक व्यवस्था की ज़रूरत है। अरविंद केजरीवाल ये लाइन लगाने के लिए नहीं आया था, लाइन तो अब तक सत्तर साल से लगती ही रही है। अरविंद केजरीवाल तो लाइन ख़त्म करवाने के लिए आया था कि सारी व्यवस्थाएं नेट पे होंगी उपलब्ध, सारी ऐसे होंगी, ये सारी कंप्यूटर से होंगी, लेकिन अभी भी वो लाइन व्यवस्था चल रही है। सरकार में आना, सरकार मतलब एक व्यवस्था बनाना, सिर्फ कहना और बनाने में बहुत अंतर होता है। इसमें अरविंद ज़्यादा कामयाब नहीं रहा है। जो व्यवस्थाएं पहले चल रही थी उसमें बहुत कम व्यवस्थाओं में परिवर्तन हुआ है, लेकिन बहुत व्यवस्थाओं में परिवर्तन की उम्मीद लोगों ने अरविंद केजरीवाल से की थी।
लेकिन वो नहीं हो पाई। सत्तर साल तक तो वृद्ध व्यक्तियों को दो हज़ार रुपये दिए जाते हैं और सत्तर साल से ऊपर वृद्ध व्यक्तियों को ढाई हज़ार रुपये दिए जाते हैं।
अच्छा।
विधवा महिला को ढाई हज़ार रुपये दिए जाते हैं और अपाहिज को भी ढाई हज़ार रुपये दिए जाते हैं। तो इसमें बहुत सी महिलाओं को जो पेंशन है, शायद चार लाख लोगों को पेंशन दिल्ली में मिल रही है, ये सरकार कहती है। इसमें बहुत कम व्यक्ति ऐसे हैं जिनको नहीं मिल रही है, जिनका रुका हुआ है, ये संख्या बहुत कम है। लेकिन पिछले, अगर हम बात करें पिछले पाँच दिन की, तो ये बीस अट्ठारह ट्वीट ऐसे हैं जो मैंने मुख्यमंत्री जी को भेजे हैं। अट्ठारह शिकायतें ऐसी हैं जो कोरोना के दौरान हमारे पास व्यक्ति आए जिन्हों पेंशन रुकी हुई है, किसी की छः महीने से, किसी की आठ महीने से, किसी की बारह महीने से, किसी की चार महीने से भी। तो चार महीने से अधिक के जो व्यक्ति हैं, इनका ये ट्वीट मैंने किया है। इसमें पहले हमने पीजीएमएस पे शिकायत भेजी है उन सभी पेंशनधारियों की, और फिर उसके बाद मुख्यमंत्री केजरीवाल जी को ट्वीट भी किया है कि इनकी पेंशन पे कार्रवाई की जाए। ये ट्वीट हम चार पाँच दिन से करने लग रहे हैं, शिकायत हमने पहले से भेजी हुई है। ये कोरोना के कारण, जो कोरोना की अवधि की मैं बात बता रहा हूँ, तो बहुत सी विधवा महिलाएँ ऐसी हैं जिनको ना तो पाँच हज़ार रुपये आए हैं, ना हम, ना उनको पेंशन आ रही है, किसी को दस महीने से, किसी को छः महीने से, किसी को आठ महीने से।
लेकिन सर अगर नहीं आ रही है तो हो सकता है इसके पीछे कोई ना कोई उनका कारण भी रहा हो, क्या पता उनके डॉक्यूमेंट्स में कोई गलती हुई हो।
बिल्कुल, ये बात बिल्कुल सत्य है, कोई ना कोई कमी उसमें रही होगी, लेकिन ये पेंशन अभी नई नहीं लगाई गई है।
जी।
उन महिलाओं को पेंशन पिछले एक साल से, दो साल से, पाँच साल से, आठ साल से पेंशन लगातार मिल रही थी, उनकी पेंशन रोकी गई है।
अच्छा।
ये इसमें से एक भी विषय ऐसा नहीं है जो नया पेंशन का हो।
तो आपने इसको लेके कभी क्या दिल्ली सरकार से कोई बात करने की कोशिश करी है?
अनेकों बार, अनेकों बार। इसमें क्या है, ये एक बहुत बड़ा भ्रष्टाचार का विषय है। इसमें क्या है कि हर दूसरे साल सरकार क्या करती है, डिपार्टमेंट क्या करता है कि जांच करने लग जाता है कि हम जांच कर रहे हैं जी, जांच के नाम पे परेशान किया जाता है, जांच के नाम पे पेंशन रोक दी जाती है। हर दूसरे साल जांच के नाम पे पेंशन रोक दी जाती है और जो असली पेंशनधारी हैं उनको परेशान किया जाता है, वो जाके कार्यालय में धक्के खाते हैं, जिनकी फर्जी पेंशन है वो पैसे दे के चालू करा लेते हैं। ये बहुत बड़ा घपला है। और लेकिन इसके आज भी दिल्ली में 2012 से लेके अब तक एक लाख से अधिक पेंशन, फर्जी पेंशनधारी पकड़े गए हैं। मेरे पास नगर निगम की पेंशन की लिस्ट भी है, मैं दोनों पे काम कर रहा हूँ कि दोनों की सूची निकलवा निकलवा के मैंने दी है कि देखिए ये नगर निगम की सूची है और ये दिल्ली सरकार की सूची है। इन दोनों को जब तक नहीं जोड़ोगे, जब तक एक साथ नहीं करोगे, जब तक आधार कार्ड से नहीं जोड़ोगे, जब तक बात नहीं बनेगी।
नहीं बिल्कुल।
लेकिन वो आधार कार्ड से होने की बात हो रही थी। नगर निगम की जो पेंशन थी वो बंद कर दी गई थी, सारी पेंशन नगर निगम कोई पेंशन नहीं दे रहा है। दिल्ली सरकार उसको पूर्ण रूप से उन व्यक्तियों को, पेंशनधारियों को पेंशन देना आरंभ नहीं कर रहा है। बहुत से पेंशनधारी अभी भी ऐसे पेंशनधारी हैं जो नगर निगम से लेते थे, उच्च न्यायालय के आदेश के बाद वो सभी पेंशनधारी दिल्ली सरकार ने पेंशन देना आरंभ नहीं किया है।
और जो मिल रही है उसमें कहीं ना कहीं अभी भी घपला है और उसका फ़ायदा उठाकर दिल्ली सर हर दूसरे साल पेंशन के लिए कागजात चेक किए जाते हैं और वो वही घपला रहता है और उसमें कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार भी होता है।